प्यारे बच्चो, HLC Physics में आप लोग का बहुत-बहुत स्वागत है आज हम पत्यवर्ती धारा और दिश्ट धारा में अंतर को जानेंगे सबसे पहले हम पत्यवर्ती धारा को पढ़ेंगे पत्यवर्ती धारा को इंगलीज में alternate current कहते हैं जैसा आप देख रहे हैं प्यारे बच्चो, पहला पॉइंट पत्यवर्ती धारा उस धारा को कहते हैं जिसमें परिमान और दिशा दोनों समय के साथ आवरित्ती रूप से निरंदर बजलते रहते हैं जैसा कि आप इस चित्र में देख रहे हैं दूसरा जो पॉइंट है यहाँ धारा रहसानिक और चुंबकी प्रभाव प्रदर्सित नहीं करती है केवल उसमी प्रभाव प्रदर्सित करती है पत्यवर्ती धारा केवल उसमी प्रभाव प्रदर्सित करती है ऐसा भी हम इस point को लिख सकते हैं तीसरा point है प्यारे बच्चों ट्रांसफार्मार का उप्योग करके इस धारा की ओल्टता को बदला जा सकता है चाउथा point है इस धारा के मापक यंत्र धारा के उसमी प्रभापर दारित होते हैं चुकि प्यारे बच्चों पत्यवर्ति धारा अल्टानेट करें रहसानिक और चुम्बकी प्रभापर दार्शित नहीं करते हैं केवल उसमी प्रभापर दार्शित करते हैं इसलिए पत्यवर्ति धारा को जिस यंत्र से हम मापेंगे वो भी यंद्र उसमी प्रभाव पर ही अधारित रहेंगे फिर्ट पॉइंट है प्यारे बच्चो विद्धुचुम्बक बनाने के लिए इस धारा का उप्योग नहीं किया जा सकता पत्यवर्ति धारा का उप्योग करके हम विद्धु चुम्मा का निर्मान नहीं कर सकते हैं और पत्यवर्ति धारा का सिंबॉल इस तरह होता है दीखे यहां पर एक गोलासा करके उनके बीच पर आसक सिंबॉल लगा देंगे तो इस तरह के संकेत को हम पत्यवर्ती धारा का संकेत कहते हैं अब हम दिश्ट धारा का ध्यन करेंगे दिश्ट धारा को इंग्लीज में direct current कहते हैं प्यारे बच्चों दिश्ट धारा उस धारा को कहते हैं जिसकी दिशा नियात होती है जिसकी तिसा नियत होती है परिमान बदले या ना बदले देखे इस चीतर पर देखे आप लोग यहाँ पर यह जो दीशा है वो कैसी है कौस्टंट है नियत है प्रणाम चाहाँ चेंज हो या ना हो दूसरा पॉइंट है यहां रसानिक चुम्बकी तथा उसमी प्रभाव को प्रदर्शित करती है तीसरा पॉइंट है इसमें ट्रांसफारमार को उप्योग नहीं किया जा सकता है चौता पॉइंट है इस धारा के माप यंत्र धारा के चुम्बकी प्रभाव पर अधारित रहते हैं डारेक्ट करेंट को जिस भी यंत्र से हम लोग मेजरमेंट करेंगे वे चुम्बकी प्रभाव पर अधारित रहेंगे फिफ्ट पॉइंट है प्यारे बच्चों कि हम जो है दिश्ट धारा को उप्योग करके विद्धुत चुमबक बनाने में इसका उप्योग किया जा सकता है दिष्ट धारा को उपयोग विद्धू चुंबक याने इल्क्रिक मेंगनेट बनाने में उपयोग किया जा सकता है इसका सिंबॉल देखें दिष्ट धारा का सिंबॉल कैसा रहता है बैटरी चैसा रहता है प्लस माइनस प्यारे बच्चोर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सेर और कमेंट्स जरूर करें धन्यवाद